हेलो दोस्तों मेरे नाम है आरेन और आप देख रहें करिक डिजमर लीजिन और आज हम चुनेंगे वीवो आई पेल 2019 की बेस्ट प्लेंग 11 तो चलिए शुरू करते हैं तो मैं उपनर्स को रखूंगा डैविट एक्स्प्लोजिव वार्नर और कमाल लाजवाब राहूल डैविट वार्नर में तो कोई शंका ही नहीं है वो तो हर एक की टीम में होंगे होंगे हाइस रंगेटर है इस सीजन के औरेंज कैप वैसे भी है पर उनको ही मिली है और बारा वैसे खेलने हैं उसमें 600 कुछ रंड बना गए तो वो तो मेरी टीम में हर एक की टीम में होंगे होंगे उनके साथ केल राहूल वो सेकेंड हाइस रंगेटर है और उन्होंने भी कई बहुत अच्छी पारी खेलिए एक जो 100 बना ही मुंबे इंडिंस के सामने बहुत ही अच देखोगे तो टॉप 10 रंजगेटर में आते हैं वो आई पी अच्छी नाइटीन में तो मैं उनको टीम में रखूंगा और नमबर फॉर पर रिशम पंथ रिशम पंथ ने कई मैचेस अधूरे छोड़े हैं पर कई उन्होंने फिनिश भी कि हैं बड़े मैचेस उन्होंने जिताया है एलिमिनेटर आल्मोस्ट जिताया है फिनिश नहीं कर पाए लेकिन उन्होंने ही जिताया है वो मैच भी तो वह मैं उनको अपनी टीम में रखूंगा क्योंकि उनके पास एक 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 स्वाक्टर है उसके बाद नमबर फाइब फाइब मेरे वापस चल गया है पू रियाइबिल में तहलका मचा दिया है क्या बैटिंग के उन्होंने एक्स्प्लोसिफ पावर और वैसे ही सेवथ पे हार्दिक पांडिया तो यह दो इस टाइम पे वर्ल्ड में टीटूंटी में वान ऑफ बेस्ट और राउंडर्स हैं दोनों ही मतलब अलगी लेवल पे खे बहुत ही अच्छी बॉलिंग की इन्होंने भी और श्रेस गोबाल एक यंग इंडियन अनकैट प्लेयर आके इतने विकेट्स ले जाता है तो बहुत ही अच्छा लगता है उनको खेलता हुए देखके और उसके बाद एक कागीसो रबाड़ा उन्होंने भी क्या बॉलिंग जब मुंबई इंडिया उन्होंने विकेट दिलाई है तो वह मेरी टीम में होंगे होंगे तो चलिए दोस्तों यह थी मेरी आईपेल 2019 की 11 विट फोर ओवर्सीस प्लेयर्स अगर आपको आप सहमत है इस 11 से तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को करका बेलें गज़रुद भाईये